Attack on Titan के सीजन फोर का सेकंड पार्ट, जिसका एपिसोड मतलब सेकंड एपिसोड आया है, जिसका नाम है Sneak Attack, काफी इंटरेस्टिंग है। देखो फर्स्ट एपिसोड भी काफी इंटरेस्टिंग रहा है क्योंकि इसने जैसे ग्रैप बना रखा है हमारे, मतलब जिस तरीके का एंगेजमेंट इसके ऊपर रह रहा है, बहुत जबरदस्त, बहुत बढ़िया, कमाल की मतलब की एनिमेशन है, कमाल की स्टोरी जैसे रही है, जैसे बांध के रखा अपनी ऑडियंस को, बेमिसाल यार। सेकंड एपिसोड जब आता है और इसके एंडिंग में जैसे पहुंचते हैं तो एक तरीके की उम्मीद मेरे अंदर ये होती है कि यार एक सवाल जो मेरे दिमाग में कब से था, शायद मुझे उसका जवाब मिलने वाला है। मेरे दिमाग में वो सवाल क्या, मुझे लगता है कि हर एक एनिमे लवर जो Attack On Titan को पसंद करता है और जिसको फॉलो, इसको फॉलो करता आ रहा है और देख भी रहा है, तो यही होगा कि आखिर स्पेशली उनके लिए जिन्होंने मांगा नहीं पढ़ रखी है, मांगा पढ़ रखी है तो उनको पता है कि क्या होने वाला है, जिन्होंने मांगा नहीं पढ़ रखी उनके लिए तो ये यही सवाल आता है ना कि आखिर Eren में ऐसा बिहेवियर, ऐसा चेंज क्या हो गया कि उसने अपने दोस्तों को जेल में बंद कर दिया, अपना एक ग्रुप अलग से बना लिया, बगावत उसने कर दी, क्यों वो इस चीज ये हरकतें कर रहा है। तो वो मुझे लगा कि यार सेकंड एपिसोड में मुझे उसका जवाब मिलेगा, क्योंकि Zeke सामने आ जाता है, दोनों का मिलना काफी टाइम से जिन्होंने प्लान बना रखा था कि हम एक सही टाइम पे मिलेंगे, सही जगह पे मिलेंगे, और वो सामने आते हैं सेकंड पार्ट के सेकंड एपिसोड के अंदर। तो मुझे लगा कि यार हाँ, अब मुझे पता चलेगा कि Eren क्या चाहता है। लेकिन क्या है ना कि एपिसोड खत्म कर देते हैं, ये ये बहुत गलत चीज है। जो इतनी हाई पे जो एक्साइटमेंट गई हुई है ना, वो एकदम से खत्म तो नहीं होती है, वो निराश हो जाते हैं, यार ये क्या कर दिया यार तुमने, खत्म एपिसोड कर दिया इतना जल्दी। और जब ये एपिसोड देखने शुरू, मतलब मैंने बैठा इसको देखने, तो ये तो होता है ना कि यार यार इतना इंटरेस्ट आ रहा है, टाइम बार बार देखे जा रहा था मैं, यार तेईस मिनट का एपिसोड है, उसमें भी आउटर इंट्रो हटा दे तो थोड़ा और कम टाइम हो जाता है। तो वहां पर बार बार मेरा स्क्रीन के नीचे वहां पर ध्यान जा रहा था कि यार ये टाइम जा रहा है, कब ये उन आगे बढ़ेंगे, कब ये अपना प्लान दिखाएंगे। वो एक मतलब टाइम कब बीतता है एक तो ये तो पता ही नहीं चलता है। बहुत बढ़िया रहता है इनके बीच में जो फाइटिंग होती है, बहुत जबरदस्त। भाई Eren ने जो फर्स्ट एपिसोड में जैसे धोया है, सेकंड एपिसोड में भी धो रखा है बाकी जो दो टाइटन थे उनको अच्छे से, मतलब राइनर तो उठ ही नहीं पा रहा, राइनर का जबड़ा उखाड़, तो मैं स्पॉइलर तो नहीं दे रहा हूं, अब क्या करूं, एक्साइटमेंट को मुझे दबाना पड़ रहा है, बट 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 कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों को कोई भी स्पॉइलर ना दूं। बहुत बढ़िया एपिसोड रहा है। इसमें स्टोरी को देखो यार, इतना कुछ बताने को नहीं है क्योंकि अभी सेकंड एपिसोड आया। फर्स्ट एपिसोड में मैंने जैसे आप लोगों को बताया कि जो आर्मिन है वो कहीं ना कहीं जो Eren की सोच है उसको इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं कि Eren एक्चुअल में कर क्यों रहा है, और मुझे भी कहीं ना कहीं वैसा यकीन होने लग जाता है कि हाँ जो आर्मिन कह रहा है शायद Eren के पास कोई रास्ता नहीं होगा तो इसलिए वो इस रास्ते पे चल पड़ा है। मैं अभी एग्जैक्ट नहीं बता सकता क्योंकि फिर मुझे गालियां पड़ेंगी, यार तू तो भाई स्पॉइलर देने बैठ गया, रिव्यू रिव्यू कुछ नहीं कर रहा।
तो ये एक वीडियो एक तरीके से रिएक्शन कह सकते हो या फिर एक्साइटमेंट बता रहा हूं अपनी, थोड़ा बहुत मतलब मिक्स ही है इसके अंदर, थोड़ा बहुत रिएक्शन है, थोड़ा बहुत रिव्यू है। अब देखो जैसा फर्स्ट एपिसोड मैंने देखा था फर्स्ट सीजन का, और जैसी इसने इमेज बनाई थी मेरे सामने कि इसमें बहुत जबरदस्त मतलब ज्यादा से ज्यादा इसके अंदर कत्लेआम हो रहा है, लोगों को चीर फाड़ा जा रहा है, इतना जबरदस्त। फर्स्ट एपिसोड से लेकर अब तक सीजन फोर का मतलब फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट, इसका स्टूडियो बदल दिया गया, बावजूद इसके सब चीजें बहुत बढ़िया से हमारे सामने रखी गई हैं। बहुत ज्यादा खून खराबा है, देखकर मजा आ रहा है। मतलब मैं सपोर्ट नहीं कर रहा हूं, बात ये होती है ना कि क्योंकि यार इस एनिमे की रिक्वायरमेंट ही वही है कि आप बहुत ज्यादा मतलब कत्लेआम दिखाएंगे और वो इसमें भर भर के दिखाया जा रहा है। जो स्पेशली बच्चों के लिए तो बिल्कुल है भी नहीं ये सीरीज कि बच्चे इसको देखने बैठे, वो तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि बहुत ज्यादा वायलेंस है इसके अंदर। और जैसा इसके सेकंड एपिसोड का नाम है Sneak Attack, मतलब कि छुपके से जैसे अटैक किया है मार्ले वालों ने, भाई इन्होंने बहुत मतलब एक तरीके की तबाही तबाही मचा दी है, कत्लेआम कर दिया है, जंग छेड़ दी है, बहुत मजा आया है वो देखकर। और सेकंड जो थर्ड एपिसोड आने वाला है उसका बेसब्री से इसलिए इंतजार है कि अगर Eren और Zeke दोनों मिल जाते हैं तो वो जो प्लान उन्होंने बना रखा है वो सक्सेसफुल होता है, किसके फेवर में जा रहा है, Eren का एक्चुअल मकसद क्या है, वो सारी चीजें पता चल जाएंगी। जो उसके दोस्त उससे सवाल पूछना चाह रहे हैं, इवन मैं भी पूछना चाह रहा हूं कि भाई तूने ऐसा क्यों किया, क्या रीजन था, तू तू क्यों चेंज हो गया, तो वो सारे सवाल शायद जब ये दोनों भाई मिलते हैं तब पता चलता है। तो थर्ड एपिसोड में लिखा जाता है कि टू ब्रदर्स, उनके जो पाथ है शायद वो पता चले कि भाई किस रास्ते वो चलने वाले हैं। तो दोनों एपिसोड तो बेमिसाल रहे हैं, जिन्होंने नहीं देखा है तो जाकर देखो यार, और जो देख रहे हैं अपने मतलब कि अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हो कि कैसा रहा है। जबरदस्त एनिमेशन है, हर किसी चीज में कोई कमी नहीं रखी गई है, फाइटिंग बहुत बढ़िया। एक होता है ना कि एक पल के लिए भी आप आंखें बंद नहीं करना चाहोगे, कहीं पर भी कोई चीज, चीज मतलब सीन जो है वो मिस ना हो जाए, वैसा हाल होता है इसके अंदर देखते वक्त। और जो एक पिछली वीडियो के अंदर मेरे मैं मतलब बात करना भूल गया था, जो इसमें गाना आता है ना लास्ट में, जो सॉन्ग आता है Eren जिसमें दिखाया जाता है, भाई साहब कमाल का है, बहुत जबरदस्त सॉन्ग। मतलब इसका कहीं पर भी मैंने 23 मिनट का एपिसोड है, 23 मिनट का लगभग 23 मिनट का एपिसोड है, तो कहीं पर भी मैंने ना इसका आउटरो मिस किया ना मैंने इसका इंट्रो मिस किया, पूरा देखा। क्योंकि यार एक अलविदा कहने वाला एक टाइम आने वाला है इस सीरीज को, क्योंकि अभी इसके बाद तो ये खत्म होने वाला है, शायद ये खत्म हो जाए, मुझे तो नहीं लगता इसके बाद कोई और निकालने वाले हैं। तो ये मैं कहीं पर भी मिस नहीं करना चाहता, एक याद इसके साथ जुड़ेगी, एक इतिहास इसके साथ लिखा जाएगा, काफी दमदार रहा है। तो अगर आप लोगों ने देखा तो प्लीज अपना एक्सपीरियंस शेयर करना, और हाँ जिन्होंने मांगा पढ़ रखी है तो प्लीज भाई तुम मत कर देना एक्सपीरियंस शेयर, क्योंकि यार अब मुझे पता चल रहा है कि स्पॉइलर दे देना कितना ज्यादा खतरनाक होता है, डर लगने लग गया है मुझे, क्योंकि मैं अपना कहीं पर भी एक्साइटमेंट खराब नहीं करना चाहता। एक मतलब छोड़ो छोड़ो। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।